का है अब है वालो दोस्तों वेलकम डो माय चाना नेटकाश ओन वेब्यक्षाव cousin आज हम सिखें ढूंगे दोस्तों Google में जो रीसेंड होता है उसको strategies देखेंगे यह देखेंगे देखेंगे ये मेरा सर्च में वैं जारहों यह समिरा रिषम रिषए 물ह निस शे आगया है था है कि किसे सरी मेरा यहांकु सुछत को ऄहां प्रहूं दिखाया थो दोट सब बार दिखाया था फिर से जाताओं इस दो गोगल में कि देखिए यहाँ पर मैं जाओंगा फिर यहाँ पर जो भी रिसेन इस्ट्री है वो यहाँ पर लोड हो जाएगी यह देखे यह मेरी recent history है यह जिसको मुझे डिलीट करना है यह दो also browser की history actually अगर आपको single single करना है तो यहाँ से जो into का आपको मारती रहा है उस पर click करके आप कर सकते हो पूरा आपको एक साथ करना है तो आप क्या करना है browser का history delete करने के लिए जाना है three dot पे यह और setting में जाएए यहाँ पर history का option उपर ही है history क्लिक किजिए और यहाँ पर clear browser data पर click किजिए दोस्तो और यहाँ पर all time या जितना भी एक दिन का चाहिए साथ दिन का चाहिए चार दिन का या आप all time मतलब पुरा delete करना है तो click किजिए और यहाँ पर clear data पर click क हो जाएगा अभी बात करते हैं जो account से आप Google में login हो उसका history कैसे डिलिट करें हाँ दोस्तों आप जो भी Google में जिस login से आप login करते हो Gmail से उस Gmail ID पर आपका history से होता है ओके तो आपको क्या करना है आपको जाना है यह three dot पर और यहाँ पर आपको setting में जाना है सेटिंग में नहीं जाना है तो सबको मैं फिर से आपको दिखाता हूं फिर से गूगल में जाना पड़ेगा जोड हो रहा है दोस्तों यहाँ पर three dot पर जाना है और आपको जाना है search activities में जाने के बात आपको दोस्तों डारेग यह Google में लिखे जाएगा गूगल activities में जैसमें आप अकांट एक्टिव हो लॉग इन हो यह देखे यह भी एक सर्च रिसेंट सर्च है गूगल में जो सेव होता है ना कि आपके ब्राउजर में ब्राउजर में सेव हो आपको मैंने डिलीट कैसे करना है सिखाया है अभी इसको आप बारी बारी डिली किजिए और यहां पर डिलीट का अप्शन आ जाएगा इस पर क्लिक किजिए तो यह दिलीट हो जाएगा पूरा एक साथ करना है तो यह टूड़े का सर्च हिस्ट्री है इसमें क्लिक करके आप डिलीट कर सकते हो और बाद में आप ऐसे यस्टरडे और जो भी डेट है उसक प्री है कोई चार्जेस नहीं है दोस्तों और भी कुछ डाउट से जो क्लियर नहीं हुआ है तो प्रीज कमेंट्स में लिके मैं उसका हंड्रेट पंसें आंसर दे दूंगा तो थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग